हेलो दोस्तों, E commerce का ये पार्ट 14 है जिसमें हम डिस्कस करेंगे just in time delivery. ठीक है, just in time delivery concept क्या है? Just in time delivery एक तरीके की स्ट्रेटजी है जो कि ऑर्गेनाइजेशन और कंपनी फॉलो करती है। ये स्ट्रेटजी रिलेटेड टू है प्रोडक्ट ऑर्डर। ठीक है, हमें जैसा कि पता है हर कंपनी और ऑर्गेनाइजेशन को प्रोडक्ट को रेडी करने के लिए रॉ मटेरियल चाहिए और रॉ मटेरियल्स को वो प्रोवाइड कौन करता है? सप्लायर करता है। ठीक है, सप्लायर उन तक वो रॉ मटेरियल पहुंचाता है। तो just in time actual में कॉन्सेप्ट ये है कि जब हमें रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़े और जितनी ज़रूरत पड़े तब उसे रॉ मटेरियल्स को कंपनी ऑर्डर करे। ठीक है, ना कि एडवांस में चीज़ों को पहले से ही स्टोर करके रखे। एडवांस में चीज़ों को स्टोर करने से लॉस होता है। मान लीजिए जितनी हमने ऑर्डर की एडवांस में चीज़ें एडवांस में रख ली और रिक्वायरमेंट उतनी नहीं हुई या तो क्या होगा, एक तरीके से वो प्रोडक्ट है या जो रॉ मटेरियल है वो लॉस होगा। ठीक है, वेस्ट हो जाएगा हमारा, वेस्ट हो जाएगा तो नुकसान होगा। ठीक है, पैसे का तो कोई भी कंपनी अपना नुकसान तो चाहेगी नहीं। तो ठीक है, तो इसमें just in time concept यही कहता है कि जब जितनी रिक्वायरमेंट हो तभी चीज़ों को या रॉ मटेरियल्स को ऑर्डर करें। ठीक है, just in time delivery is a supply chain inventory management strategy. ठीक है, सप्लाई चेन के Inventory Management स्ट्रेटजी एक है इन विच प्रोडक्ट और supplies are delivered just when they are needed, reducing cost, eliminating wastage and increase efficiency. ठीक है, तो रिड्यूसिंग कॉस्ट, कॉस्ट सेविंग होता है और एलिमिनेट करते हैं वेस्टेज को। इसका बेस्ट एग्जांपल अगर डिस्कस करना हो तो auto part company, auto part जो ऑटोमोबाइल कंपनीज होती हैं, जो फोर व्हीलर्स कार होते हैं, उनकी जब सर्विसिंग के लिए जाते हैं और उनके इंटरनल पार्ट में डैमेज होता है तो उसे रिपेयर करना पड़ता है, रिपेयर नहीं होता तो उसे रिसाइकिल करना पड़ता है, उसकी जगह दूसरा लगाना पड़ता है। तो वहाँ पर क्या होता है, जो सर्विस सेंटर होता है वो हमसे कुछ दिनों का टाइम माँगता है, क्योंकि वो क्या करता है डायरेक्टली उसी टाइम ऑन दैट टाइम वो जितने प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट, जितने पार्ट की रिक्वायरमेंट है, जो पार्ट डैमेज है उसकी रिक्वायरमेंट है, वो सीधे कंपनी से ऑर्डर करता है। ठीक है, फिर उसके बाद उसको मैनु इनबिल्ड करके हमें प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो इसका एग्जांपल हो गया auto part company. A just in time delivery design इसलिए किया गया है क्योंकि ये एफिशिएंसी को इंक्रीज़ कर देता है, वेस्टेज को डिक्रीज़ कर देता है। हाँ, by receiving part materials only when they are needed. Okay, तो ये था just in time. तो just in time मैंने शॉर्ट में थ्री मिनट्स में आपको समझाने की कोशिश की है, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो like करिएगा। Thank you.